da hello friends welcome back to my channel दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों अगर आपके पास EA games का ये error आ रहा है तो इस error को आपके इसे easily remove कर सकते हैं तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हों फिर दोस्तों आपको यहाँ पर से EA Games को जो है आपको select करकर right click करना है इसके बाद end attacks के ओपर click कर देना है उसके बाद आप इस window को close कीजिए फिर आपको windows की setting में जाना है start menu पर click कीजिए setting पर click कीजिए setting open हो जाएगी उसके बाद आपको यहाँ पर left side में apps का option है आप इस पर click कीजिए उसके बाद apps and feature पर click कीजिए उसके बाद आपको यहाँ पर search bar में type करना है EA Apps तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिर आपको यहाँ पर right side में 3 dots दिख रहे हैं आप इस पर click कीजिए उसके बाद install पर click कीजिए फिर से अंश्टॉल के उपर किलिक कीजिए EA Apps जो है अंश्टॉल हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आप फिर से रेंश्टॉल कीजिए EA Apps को उसके बाद आप अपने PC को एक बार रे स्टाट कीजिए प्रॉब्रम सॉल्फ हो जाएगी तो इस तरीके से आप इसलिए प्राब्रम सॉल्व कर सकते हैं उमीद है आपको वीडियो पसंद आथा तो फिलीज लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना